SummerSlam में Cody Rhodes और ब्रॉक लेसनर की मैच की एंडिंग में जो हुआ है, क्या वो हमको पता चलता है कि ब्रॉक लेसनर का wwe में retirement मैच है और इसके बाद wwe से ब्रॉक लेसनर जा रहे हैं। इस मैच की एंडिंग में वो मोमेंट आता है जो कि यूजुअली हम बिल्कुल भी नहीं देखते, स्पेशली ब्रॉक लेसनर की तरफ से। ब्रॉक लेसनर अगर आपको नहीं पता तो कुछ इस टाइप का बंदा है wwe में जिसको आके रिंग में आके अपना मैच रसल करना है, उसके बाद सीधा अपने प्राइवेट जेट पे बैठना है और घर चले जाना है। यूजुअली बिल्कुल भी इंटरेक्ट करना ब्रॉक लेसनर पसंद नहीं करते, ना बैक स्टेज और रिंग में ऐसा करना बहुत दूर की बात है। But it was all unscripted by Brock Lesnar. जो चीज आपने ब्रॉक लेसनर की तरफ से देखी, Cody Rhodes को आके हैंडशेक करना, उनका हैंड रेस करना क्राउड की तरफ से, उनको और चीयर दिलवाना, ये बात को ध्यान में रखते हुए कि Brock Lesnar currently WWE में एक हील कैरेक्टर प्ले करते हैं, तो उसके बाद देखना बहुत ही ज्यादा डिफरेंट है। और जब बात ये पता चले कि ये चीज Unscripted है, ये चीज ब्रॉक लेसनर के लिए बुक करी ही नहीं गई थी, बल्कि अपनी खुशी से ब्रॉक लेसनर ने ये चीज करी थी Cody Rhodes के लिए। SummerSlam के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उसमें Cody Rhodes ब्रॉक लेसनर को अप्रिशिएट करके ये बोल रहे होते हैं कि ब्रॉक लेसनर जो कि कभी भी जा सकता है या फिर अभी भी जा सकता है, he can go, तो फिर जाके तुमको रियलाइज होगा कि ब्रॉक लेसनर क्या चीज है। प्रेस कॉन्फ्रेंस का पार्ट वैसे ट्रिपल एच भी था, और ट्रिपल एच यहां पर इस बात को बताते हैं, जहां से हमको पता चलता है कि ये एक Unscripted मूवमेंट था ब्रॉक लेसनर की तरफ से, जो वो Cody Rhodes के साथ इतना स्वीट जेस्चर करते हैं। उन्होंने कहा ये अनप्लान्ड था, ब्रॉक लेसनर के साथ तुमने कितने ऐसे मूवमेंट देखे होंगे जिसको तुम याद कर सकते हो, लेकिन ये खुद ब्रॉक लेसनर की तरफ से था। ब्रॉक लेसनर डेफिनेटली एक गोट है और उसको हमेशा ही wwe में याद करेंगे, ऐसा ट्रिपल एच भी बोलते हैं। अब क्योंकि सबसे सरप्राइजिंग बात इसमें यह है कि ब्रॉक लेसनर ने खुद किया, जबकि यूजुअली उनका ऐसा कैरेक्टर है नहीं। और आपको याद भी होगा कि कितने ऐसे मैचेस होते हैं जहां पर ब्रॉक लेसनर मैच को हारें, और पहले तो हारना उनका मुश्किल रहता है और हारने के बाद भी वो काफी खुश या फिर इस तरीके से दिखाई दें। तो ये डेफिनेटली एक ऐसा मोमेंट फैंस की नजर में था जो कि बिल्कुल भी अनएक्सपेक्टेड था ब्रॉक लेसनर की तरफ से। अगर आप पिछले कुछ साल देखोगे ब्रॉक लेसनर के wwe में, तो लिस्ट में काफी सारे ऐसे नाम ऐड हुए हैं जिन्होंने ब्रॉक लेसनर को हराया है पिनफॉल के सहारे से, जो कि ब्रॉक लेसनर के करियर में आपको ज्यादा लिस्ट में नाम दिखेंगे नहीं। जैसे ड्रू मैकेंटायर को हम लोगों ने देखा, रोमन रेंस ने भी वो चीज उनके साथ करी, बॉबी लेस्ली ने भी उनके साथ वो चीज करी और Cody Rhodes ने भी उनके साथ वो चीज करी। अब ऐसा नहीं है कि ब्रॉक लेसनर कोई पिनफॉल से हार नहीं सकते कभी wwe में, या फिर उनको हराना इंपॉसिबल ही है, क्योंकि wwe की रिंग अगर मैं कंपीट कर रहे हो तो फिर वो चीज रिकॉर्ड रख पाना ऐसा इंपॉसिबल सही होता है। लेकिन अगर आप इस चीज को कंपेयर करो ब्रॉक लेसनर के पहले के wwe के रन से, जो कि 2012 में उनके रिटर्न के बाद से हुआ था, उन्होंने वो वो चीज करी हुई है wwe company में जो कि सुपरस्टार इमेजिन भी नहीं करते, और वो है ऐसे ऐसे सुपरस्टार्स को उस लेवल पे जाके हराना। उसमें एक बहुत बड़ी चीज आपको पता है, अंडरटेकर की स्ट्रीक को उन्होंने तोड़ा था, एंड then उसके बाद से जो बीस्ट वाला कैरेक्टर उन्होंने अपना फॉर्म किया था, उस सारी चीज से हम लोग इंट्रोड्यूस हैं अच्छे से, वो बताने की जरूरत है नहीं। अब अगर हम इस पैटर्न को देखें तो ब्रॉक लेसनर का जो करियर है वो ऐसे नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। यूजुअली जो ब्रॉक लेसनर पहले जिस चीज के लिए जाने जाते थे, अब वो चीज उनके अंदर दिखाई नहीं दे रही है।
अब इस चीज में wwe का अगर फॉर्मेट हम फिट करके देखें तो ये Cody Rhodes और ब्रॉक लेसनर वाला एक प्योर पासिंग द टॉर्च वाला मोमेंट था। इसका मतलब wwe में ये होता है कि जब कोई सुपरस्टार ऑलरेडी एक बहुत बड़े लेवल पर परफॉर्म कर रहा है तो वो अपने साथ लड़ने वाले सुपरस्टार को एक मोमेंट देता है कि उसकी जो लेगेसी है, उसने जो आज तक अपना करियर में इतना नाम बनाया है, उसका बेनिफिट वो सामने वाले सुपरस्टार को दे सके। और एग्जैक्टली यही काम उन्होंने Cody Rhodes के लिए किया भी। wwe में उनको बुक कर दिया मैच में, जो मैच का आउटकम आया, लेकिन उसके बाद अपने स्वीट जेस्चर से उन्होंने Cody Rhodes के लिए वो चीज करी। इवन गाइज ये भी हो सकता है कि this was one of the last matches of Brock Lesnar in his WWE career, क्योंकि अभी जो रेसलमेनिया है 41, जिसको लेकर कुछ प्लान्स आए, अगर मैं आपको बताऊं तो मिनेसोटा जो कि ब्रॉक लेसनर का होम टाउन है, वहां पर रेसलमेनिया लेके जाने का प्लान है और शायद उस इवेंट में जाकर ब्रॉक लेसनर अपना wwe करियर खत्म कर देंगे पूरी तरीके से। लेकिन यहाँ पे अगर मैं एक पॉजिटिव चीज आपको बताऊं तो wwe के ब्रॉक लेसनर के करियर में बहुत सारे ऐसे मोमेंट आए हैं जहां पर वो wwe छोड़ी है उन्होंने। जैसे अगर 2004 की बात करें, उसके बाद वो काफी सालों बाद wwe में आए थे। इवन अगर अभी हम रिसेंट की भी बात करें तो 2020 में ही जब ड्रू मैकेंटायर से हारे थे ब्रॉक लेसनर, तो उन्होंने कंसिडर किया था कि उनका wwe करियर खत्म हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद वो wwe कंपनी में आए, हमने उनका नया लुक देखा, समर स्लैम में वो रिटर्न करते हैं। तो ऐसी थिंकिंग माइंडसेट चेंज होता है ब्रॉक लेसनर का। यूजुअली अगर आपको ब्रॉक लेसनर के कैरेक्टर के बारे में, उनकी पर्सनालिटी के बारे में थोड़ा सा नहीं पता, उनकी रियल लाइफ पर्सनालिटी वो है पैसा कमाना, बिजनेस बनाना। तो अगर वो चीज़ उनको अट्रैक्ट करती है तो डेफिनेटली wwe के साथ जो उनका करियर है वो आने वाले और सालों तक भी चल सकता है। लेकिन जो भी फॉर्मेट नजर आ रहा है, जिस तरीके से ब्रॉक लेसनर का करियर चल रहा है, जैसी उनकी wwe में बुकिंग है, इवन वो खुद इस बुकिंग को एंजॉय कर रहे हैं कि वो सामने सुपरस्टार को ओवर करें, जबकि आज से काफी साल पहले जो ब्रॉक लेसनर था वो अपने मैचेस हारना पसंद नहीं करता था। तो यहाँ पर ये क्लियर इंडिकेशन है हम लोगों के लिए कि ब्रॉक लेसनर का करियर किस पाथ पर जा रहा है। होपफुली ये चीज ब्रॉक लेसनर जल्दी ना करें, लेकिन डेफिनेटली जो चीज हमने देखी है समर स्लैम में एज ब्रॉक लेसनर फैन वो देख के अच्छा नहीं लगा, बट यस ये ब्रॉक लेसनर की खुद की इच्छा थी। इवन वो इतने सेटिस्फाइड थे इस मैच से या Cody Rhodes के साथ फ्यूड से कि उन्होंने एक स्वीट सा जेस्चर भी किया Cody Rhodes के लिए, एंड इस बात के लिए सल्यूट तो बनता है उनके लिए। समर स्लैम में एक सरप्राइजिंग चीज थी, वो था Jimmy Uso का रिटर्न Roman Reigns और जे ऊसो के मैच में, जहां पे सबको ऐसा लग रहा था कि ब्लड लाइन की जो स्टोरी है रूमर्स के अकॉर्डिंग भी कि वो खत्म हो जाएगी, तभी Jimmy Uso वहां पर आते हैं और उन्होंने इस वाली स्टोरी को और ज्यादा आगे बढ़ा दिया है। अब गाइस ऐसा क्यों हुआ ये जानने के लिए आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस समर स्लैम के बाद जो होती है वहां पर पॉल हेमन ने इस बात को क्लियर करके बोला कि अगर कोई इंटेलिजेंट पर्सन होगा तो वो ये बिल्कुल भी नहीं कहेगा कि ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन को स्ट्रेच या फिर ड्रैग कर रहे हैं, क्योंकि अब तक हमने जो भी चीज करी है, जब भी तुम ऐसा सोचते हो कि तुमने फिगर आउट कर लिया ये पर्सन, ये पर्सनैलिटी कैरेक्टर के बारे में हमको सब कुछ पता चल गया है, तभी हम उसकी नई लेयर खोलते हैं। और डेफिनेटली Jimmy Uso का रिटर्न बिल्कुल इस वजह से नहीं हुआ कि सिर्फ ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन को आगे लेके चलना है, बल्कि उसके कुछ रीजन है। रोमन और जे का मैच भी बहुत कमाल का था। तो समर स्लैम के सारे मैचेस की रेटिंग कितनी है, उसका जो एपिसोड है असली अखाड़ा ऑन स्पॉटिफाई वो आ चुका है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके एपिसोड सुनो। आपकी क्या रेटिंग रही आप लोग हमको वहां पे वो भी बता सकते हो। सबसे पहला Jimmy Uso नहीं चाहते कि जे ऊसो रोमन रेंस को हराए, क्योंकि हमेशा से ही जे ऊसो को ही वो अपॉर्चुनिटी मिली है। Jimmy Uso को अब तक रोमन रेंस के साथ एक वन ऑन वन मैच मिला नहीं है, तो एक जेलेसी की वजह से शायद उन्होंने जे ऊसो को वो चीज़ नहीं करने दी। इवन इसके अदर अगर हम साइड्स देखें तो बहुत सारी हैं। जैसे अब तक हमने देखा है पूरी ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन में कि जो जे ऊसो है वो राइट हैंड मैन है, तो शायद अब एक नए मास्टर प्लान के साथ आए हैं Paul Heyman and Roman Reigns, और क्योंकि जे ऊसो तो ऑलरेडी स्पॉइल हो चुका है उनकी नज़र में, तो Jimmy Uso वो बंदा है जो कि राइट हैंड मैन बनने का काम करेगा और आगे प्रोग्रेस करेगी ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन। और एक बहुत ही अच्छा सा रीजन आप कह सकते हो कि क्योंकि wwe को ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन से बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा है, हर बार शोज पर नए नए रिकॉर्ड्स ब्रेक करती है ब्लड लाइन, तो इस वजह से शायद वो इस चीज़ को और आगे कंटिन्यू भी करना चाहते हैं। Jimmy Uso के इस तरीके से आने की वजह से एक और नई डायरेक्शन और एक डोर ओपन होता है, और वो है Jimmy Uso versus Jey Uso के बीच भी एक मैच, क्योंकि हमने ब्लड लाइन को हर तरीके से लड़ते हुए कोलाइड करते हुए देख लिया है। अभी तक ये एक मेगा लेवल पर, बड़े लेवल पर Jimmy Uso और जे ऊसो का मैच देखना बाकी है। इवन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि शायद Jimmy Uso जो आए हैं वो Roman Reigns and Paul Heyman की साइड ही जाएंगे, इस वजह से ऐसा उन्होंने किया, लेकिन अगर आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी तो मैच खत्म होने के बाद Jimmy Uso कोई कॉर्नर पर जाकर खड़े नहीं हुए रोमन रेंस के, उन्होंने ऐसा नहीं दिखाया कि जैसे कि वो रोमन रेंस की हेल्प करने आया, तो हो सकता है अपनी पर्सनल इंटेंशन हो उनकी। और यही बात मैं आपसे बोल भी रहा हूं कि जरूरी नहीं है कि वो रोमन रेंस के फेवर में होंगे, बल्कि वो खुद अपनी एक जेलेसी रखते हैं जे ऊसो से, और इस वजह से उन्होंने नहीं करने दिया कि वो रोमन रेंस को पिन करे, बल्कि वो चाहते हैं या वो ऐसा समझते हैं कि वो ज्यादा बड़े हैं जे ऊसो से और वो ये काम करके दिखाना चाहेंगे। चीजें हमारे लिए सारी वैसी क्लियर हो जाएंगी जैसे जैसे ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन की और ज्यादा लेयर्स ओपन होंगी। आप लोग पूरे समर स्लैम की मैचेस की क्या रेटिंग है वो जाके जरूर सुनना एपिसोड डिस्क्रिप्शन से। इस समय स्क्रीन पर वीडियो दिख रही होगी, आप लोग समर स्लैम का रिव्यू भी जाके एंजॉय कर सकते हो। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो। And see you guys in my next video.